Hello friends, welcome on my channel B S A tricky classes. एक बार फिर से हम आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया जीएस ट्रिक लाए हैं, जिससे कि आप क्या है सिखों के दस गुरुओं के नामों को बहुत ही इजी वे में याद रख सकते हो। तो ये जो ट्रिक है आपके, चाहे एस एस सी हो, चाहे बैंकिंग हो, चाहे कोई भी रेलवे हो, कोई भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्यों ना हो, ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेंगी। सो चलिए शुरुआत करते हैं। आज की जो ट्रिक है हमारी क्या है, नानक अंगदान कर अमर हो राम के पास चले गए, लेकिन अर्जुन ने गोविंद की राय ली और कितनी बहादुरी से खुद गोविंद बन गए। तो ये है आपकी आज की ट्रिक। इस ट्रिक के थ्रू आप क्या कर सकते हो, इन सिखों के दस गुरुओं के नामों को बहुत ही इजी वे में याद रख सकते हो। तो चलिए कैसे, नानक से हो गए आपके नम पहले गुरु, सिखों के पहले गुरु थे guru nanak, ठीक है। अंगदान से आपने लिया गुरु अंगद, ठीक है। हमारे जो सिख धर्म के जो दूसरे गुरु हैं वो हैं हमारे गुरु अंगद। इसके बाद हमारे जो तीसरे हैं गुरु रामदास, ये कैसे आ गए, अमर हो राम, तो राम से हो गए हमारे रामदास, ठीक है। और अमर से हो गए हमारे चौथे गुरु सिखों के गुरु अमरदास। ये थोड़ा सा नंबर में प्रॉब्लम हो गई, ये जो है तीसरे गुरु हैं और ये हमारे जो हैं वो चौथे गुरु हैं, ओके। तो जो सिखों के तीसरे गुरु हैं वो हैं गुरु अमरदास और जो चौथे गुरु हैं वो हैं गुरु रामदास, ठीक है। इसी तरीके से क्या राम के पास चले गए, लेकिन अर्जुन ने गोविंद की राय ली। अब यह है वर्ड अर्जुन, तो क्या पांचवें गुरु है हमारे गुरु अर्जुन। इस तरीके से गोविंद की राय ली तो गोविंद से हो गए हमारे गुरु हरगोविंद, ओके। और राय ली से सातवें गुरु हो गए हमारे गुरु हर राय, ओके। और कितनी बहादुरी से खुद गोविंद बन गए, ठीक है। तो हमारे क्या हो गया, गुरु हर राय के बाद हमारे आठवें जो गुरु हैं गुरु हर किशन। कितनी से आया, की लिया हमने, की वर्ड उठाए, की से हो गए किशन। उसी तरीके से बहादुरी से तो गुरु तेग बहादुर, ये सिखों के नौवें गुरु हैं। और जो सिखों के अंतिम गुरु थे दसवें गुरु, वो हैं guru gobind singh. ये है आपका यहाँ से कीवर्ड लिया है। तो इस ट्रिक के थ्रू आप इन सिख धर्म के दस गुरुओं के नामों को बहुत ही इजी वे में याद रख सकते हो। हम आपके लिए ऐसे ही जीएस के ट्रिक लाते रहेंगे जो आपको जीएस को काफ़ी इजी बना देगी, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही मज़ेदार ट्रिकें मिलती रहें। Okay, thank you.